नमस्कार YouTube channel ANUNIVERSE 22 में आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे SMITH FORGING OPERATION के बारे में। तो सबसे पहले बात करते हैं फोर्जिंग का क्या मतलब होता है। फोर्जिंग एक ऐसी प्रोसेस है जिसमें मेटल को प्रॉपर फोर्जिंग टेम्परेचर पर गर्म करके उसको शेप दी जाती है सडन ब्लोज की मदद से, मतलब कि हैमर फोर्जिंग या स्टेडी प्रेशर जिसे प्रेस फोर्जिंग भी कहते हैं। और फोर्जिंग को दो तरीकों से किया जाता है, हैंड के द्वारा और मशीन के द्वारा। तो हैंड से की जाने वाली फोर्जिंग को हैंड फोर्जिंग कहते हैं और SMITH FORGING उसी कैटेगरी के अंदर आती है और इसको स्मॉल क्वांटिटी प्रोडक्शन में प्रयोग किया जाता है, जबकि मशीन से की जाने वाली फोर्जिंग को मास प्रोडक्शन के लिए प्रयोग किया जाता है। तो अब बात करते हैं SMITH FORGING OPERATION के बारे में। SMITH FORGING को हाथों के द्वारा एनविल पर किया जाता है और इसका प्रयोग छोटी व कम वजन की फोर्जिंग को शेप देने के लिए किया जाता है। SMITH FORGING के बहुत से प्रिंसिपल ऑपरेशन हैं और उनमें से एक है अपसेट और जंपिंग। इस ऑपरेशन का प्रयोग बार की थिकनेस व डायामीटर को बढ़ाने के लिए या फिर लेंथ को कम करने के लिए किया जाता है। उदाहरण के तौर पर जब बोल्ट हेड को बनाते हैं, इसमें बार के जिस पोर्शन को अपसेट करना है उसको गर्म किया जाता है या फिर पूरी बार को गर्म कर लेते हैं सिवाय उस पोर्शन को छोड़कर जिसे अपसेट करना है, और बचे हुए पोर्शन को पानी में क्विंच किया जाता है ताकि अपसेट बार के हॉट पोर्शन पर बन सके। यहाँ जो डायग्राम हम देख रहे हैं, अलग-अलग UPSETTING मेथड्स आपको दिखाए गए हैं। तो सबसे पहले टोंग और एनविल है, उसके बाद टोंग, एनविल और हैमर है, फिर लेग वाइस और हैमर, फिर एनविल ओनली जो लंबी लेंथ की बार के लिए किया जाता है। तो इसमें क्या होता है कि सबसे पहले टोंग की मदद से वर्क पीस को पकड़ते हैं और फिर उसको एनविल पर वर्टिकल सपोर्ट की तरह रखते हैं और इस बार के ऊपरी सिरे पर हैमर से ब्लो करते हैं ताकि बार के हॉट बॉटम एंड पर UPSETTING हो जाए। और UPSETTING की प्रोसेस के दौरान यह भी ध्यान रखना चाहिए कि बार के साथ जो हैमर ब्लो करते हैं वह बार के साथ इन लाइन हो ताकि बार को बैंड होने से बचाया जा सके। और जो हैमर हम प्रयोग करते हैं उसका प्रयोग स्मॉल और लाइट कंपोनेंट्स के लिए किया जाता है जब उनको शेप देनी होती है। और फोर्जिंग में जो हैमर प्रयोग करते हैं वो अलग-अलग तरह के होते हैं, जिसमें ball pin hand hammer, cross pin hand hammer, straight pin hand hammer और स्लेज हैमर।
जिसमें से सबसे जो बेस्ट सूटेड है वो बाल पिन हैंड हैमर होता है, जो टफ कास्ट स्टील या फोर्ज स्टील का बना होता है, जिसके हेड का वेट पॉइंट नाइन के जी होता है, जो एक वुडन हैंडल में फिट होता है। उसके बाद जो दूसरा पोर्शन होता है वह एनविल होता है। एनविल सॉलिड रोट आयरन या फिर कास्ट स्टील का बना होता है और इसे कास्ट आयरन स्टैंड पर रखते हैं। सभी प्रकार के FORGING OPERATION एनविल के वर्किंग फेस पर किए जाते हैं और एनविल का टॉप पोर्शन टफ स्टील का बना होता है और टॉप पोर्शन कुछ स्केयर होता है, जबकि पोर्शन पर राउंड शेप के होल भी होते हैं। और जो टोंग होती है उसका प्रयोग हॉट मेटल वर्क पीस को ग्रिप करने या फिर टर्न करने के लिए किया जाता है। और फोर्जिंग के दौरान अलग-अलग शेप और साइज के वर्क पीस के लिए टोंग की भी बहुत सी वैरायटीज़ अवेलेबल हैं, अलग-अलग माउथ शेप और बिट शेप के साथ, और यह कार्बन स्टील की बनी होती है। और यहाँ पे जैसे देखें लेग वाइज में वर्क पीस को होल्ड किया है, यहाँ से फिर उसको हैमर करते हैं जिससे उसका UPSTETTING हो जाती है। और यहाँ पे देखें जहाँ सिर्फ एनविल की मदद से जो रोड है या बार है उसको हाथों में पकड़ते हैं और उसको फॉरवर्ड और बैकवर्ड डायरेक्शन के साथ एनविल पर स्ट्राइक करते हैं, जिससे हमें UPSTETTING मिल जाती है। तो ये अलग-अलग तरीके हैं जिसमें UPSTETTING की जाती है और जो हमें रिक्वायर्ड शेप चाहिए बार पे वो मिल जाती है, जिससे इसकी जो थिकनेस व डायामीटर बढ़ जाता है और लेंथ कम हो जाती है। तो दोस्तों अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा, आप इसको लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ, स्टूडेंट्स के साथ, और ANUNIVERSE 22 को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जल्दी हाजिर होते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे।